फिल्मों में जोड़ियों का बहुत महत्व रहा है, चाहे वो हीरो हीरोइन की जोड़ी हो, गीतकार संगीतकार की या filmmaker कैमरामैन की। वैसे भी एक ही टीम होने से आपसी समझ और तालमेल बेहतर होता है, जिससे फिल्म बनाना आसान हो जाता है। शायद इसीलिए हर प्रोडक्शन हाउस की अपनी एक टीम होती है और अमूमन हर टीम में एक फिक्स कैमरामैन भी होता है। जैसे गुरुदत्त प्रोडक्शंस में वी के मूर्ति, आर के फिल्म्स में राधु कर्माकर, बिमल रॉय प्रोडक्शंस में कमल बोस, इसी तरह महबूब प्रोडक्शंस में थे Faredoon Irani, जिनके कैमरा ने शूट की थी भारत की पहली टेक्निकलर फिल्म और वो आइकॉनिक फिल्म भी जो एकेडमी अवार्ड्स में भारत की पहली नॉमिनेटेड फिल्म थी। इस वीडियो में इन्हीं Faredoon Irani की बात होगी। वीडियो पूरा देखिएगा और पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। Faredoon Irani वो Cinematographer थे जिन्होंने उस ऐतिहासिक मीटिंग की अध्यक्षता की जिसके बाद मुंबई में डब्ल्यू आई सी ए यानी वेस्टर्न इंडिया Cinematographer's एसोसिएशन का गठन हुआ। फरीदून ए ईरानी का बचपन बॉम्बे में ही गुजरा, जहां उनके पिता का डिपार्टमेंटल स्टोर था। उनके पिता चाहते थे कि वो इंग्लैंड जाकर इंजीनियरिंग की पढ़ाई करें, मगर Faredoon Irani को सिनेमा में इतनी रुचि थी कि वो अपना ज़्यादातर समय पैलेस सिनेमा में बिताया करते थे। और वो कहते हैं ना कि किसी चीज़ को अगर शिद्दत से चाहो तो वो आपको मिल ही जाती है। तो उन्हें भी मैट्रिक की पढ़ाई पूरी करने के बाद Imperial Film Company में बतौर अप्रेंटिस काम मिल गया। Faredoon Irani लगभग तीन साल तक इंपीरियल फिल्म्स के कैमरा डिपार्टमेंट में काम करते रहे और आखिरकार उन्हें वो मौका मिल गया जब कैमरा की कमान उनके हाथ में आ गई। ऐसा तब हुआ जब उन्नीस सौ उनतीस में आर्देशीर ईरानी ने Imperial Film Company की सहायक कंपनी के तौर पर Sagar Movietone की शुरुआत की, जिसमें उनके पार्टनर थे चिमनलाल देसाई और डॉक्टर अंबालाल पटेल। हालांकि जल्दी ही आर्देशीर ईरानी ने Sagar Movietone छोड़ दिया, मगर इंपीरियल का बहुत सा स्टाफ वहां काम करता रहा, जिसमें एक थे Faredoon Irani और दूसरे थे Mehboob Khan. और जब ये दोनों साथ आए तो एक नई शुरुआत हुई। लेकिन उस विषय में बात करने से पहले बात करते हैं उस मौके की जिसने Faredoon Irani को कैमरामैन बनाया। वो मौका उन्हें मिला उन्नीस सौ तीस में, जब नानू भाई वकील ने एक फिल्म डायरेक्ट की जिसकी चार रील Faredoon Irani ने शूट की। ये फिल्म थी Sagar Movietone की दान लीला। और फिर एक full fledged feature film shoot करने का मौका भी उन्हें नानू भाई वकील ने ही दिया। वो फिल्म थी उन्नीस सौ बत्तीस में आई गुजराती फिल्म नरसी मेहता। फिर उन्नीस सौ बत्तीस में ही प्रदर्शित हुई बुलबुले बगदाद। उसमें Faredoon Irani के कैमरा वर्क की काफ़ी तारीफ हुई। इसके बाद उन्होंने सर्वोत्तम बादामी के लिए गृहलक्ष्मी, वैर का बदला, डॉक्टर मधुरिका, ग्राम कन्या और कोकिला जैसी कुछ फिल्में शूट की। उस समय की ज़्यादातर फिल्मों के प्रिंट नष्ट हो चुके हैं, तो उस समय के उनके काम को आंकना या उसका अंदाज़ा लगाना बेहद मुश्किल है।
इसी बीच उस प्रोफेशनल रिश्ते की नींव पड़ी जिसने भारतीय सिनेमा को कई महत्वपूर्ण फिल्में दी। Mehboob Khan हीरो बनने के लिए फिल्मों में आए थे और इंपीरियल की कई फिल्मों में छोटी छोटी भूमिकाएं निभा चुके थे। और जब आर्देशिर ईरानी ने Sagar Movietone शुरू किया तो वहां भी उन्होंने बतौर सहायक अभिनेता कई फिल्में की। इसी दौर में Mehboob Khan ने एक कहानी लिखी जिस पर वो खुद एक फिल्म बनाना चाहते थे। कहानी तो सबको पसंद आई, मगर किसी नए व्यक्ति को निर्देशन का मौका देना एक बहुत बड़ा रिस्क था। तो उनसे कहा गया कि पहले वो एक रील बनाकर दिखाएं। उस वक्त तक Faredoon Irani और Mehboob Khan अच्छे दोस्त बन चुके थे, तो दोनों ने उस एक रील को शूट किया जिसे देखने के बाद Mehboob Khan को उस फिल्म के निर्देशन का मौका मिल गया। वो फिल्म थी अल हिलाल, जिसे जजमेंट ऑफ अल्लाह के नाम से भी जाना जाता है। इस फिल्म के बाद Mehboob Khan और Faredoon Irani में ऐसी दोस्ती हुई कि फिर Mehboob Khan के निर्देशन में बनी लगभग हर फिल्म के Cinematographer Faredoon Irani ही रहे। Sagar Movietone की डकन क्वीन, मनमोहन, जागीरदार, हम तुम और वो, एक ही रास्ता और अली बाबा जैसी कई मशहूर फिल्मों में कैमरा का कंट्रोल Faredoon Irani के हाथ में ही रहा। दूसरे विश्व युद्ध के बाद Sagar Movietone और जनरल फिल्म्स के मर्जर से उन्नीस सौ चालीस में जब नेशनल स्टूडियो अस्तित्व में आया, तब Mehboob Khan के साथ साथ Faredoon Irani भी नेशनल स्टूडियो से जुड़ गए और वहाँ जो तीन बेहतरीन फिल्में Mehboob Khan ने बनाई उनमें Cinematographer Faredoon Irani ही रहे। ये फिल्में थीं औरत, बहन और रोटी। औरत और रोटी फिल्म की फिल्म इतिहास में एक खास जगह है। औरत वो फिल्म है जिसकी कहानी पर Mehboob Khan ने Mother India बनाई और रोटी फिल्म एक ऐसी फिल्म थी जिसमें पैसे की अहमियत और रोटी की अहमियत को दर्शाया गया था।
कल से मैं तुमको यहां न देखूं। किसी को अपना हक तक मालूम नहीं है।
उन्नीस सौ बयालीस में Mehboob Khan ने नेशनल स्टूडियो छोड़ दिया और अपना प्रोडक्शन शुरू किया, महबूब प्रोडक्शंस। उनकी उस टीम का अटूट हिस्सा थे Faredoon Irani, जिनके लेंस ने Mehboob Khan की हर फिल्म को एक गहराई दी। नजमा, Taqdeer और हुमायूं जैसी शुरुआती फिल्में हों या पहली superhit musical film Anmol Ghadi.
मेरे बचपन के साथी मुझे भूल न जाना।
लेकिन जब Andaz आई तो Faredoon Irani के कैमरा ने फिल्म के हर मूड को इस तरह कैप्चर किया कि बहुत से दृश्य यादगार बन गए।
अगर तुम इन्हीं ख़यालात की रो में बहती रहोगी तो ये Duniya वाले तुम्हें जिंदा नहीं रहने देंगे।
जब Aan फिल्म आई तो Faredoon Irani कामयाबी की ऊंचाई पर पहुंच गए। इस फिल्म को सोलह एम एम गेवा कलर में शूट किया गया था, बाद में टेक्नीकलर में कन्वर्ट किया गया। उस समय की ये सबसे महंगी फिल्म थी और पहली भारतीय फिल्म भी जिसे यू के, यू एस, जापान और फ्रांस समेत Duniya के करीब अट्ठाईस देशों में सत्रह भाषाओं में सबटाइटल के साथ रिलीज़ किया गया था। ब्रिटिश मीडिया ने भी इस फिल्म की भरपूर सराहना की थी और इस तारीफ में एक बड़ा हिस्सा Faredoon Irani का भी था।
मान मेरा एहसान, अरे नादान के मैंने तुझसे किया है प्यार।
उन्नीस सौ सत्तावन में आई Mehboob Khan की Mother India, जो दुनिया भर में मशहूर हुई और इसने Faredoon Irani को दिलाया बेस्ट Cinematographer का पहला Filmfare award. Mother India वो फिल्म थी जो ऑस्कर में नॉमिनेट हुई, लेकिन सिर्फ एक वोट से पीछे रह गई। Mother India न सिर्फ Mehboob Khan की Amar रचना है, बल्कि Faredoon Irani का भी यादगार शाहकार है। इसके बाढ़ के दृश्य हों या खेत जोतने के या फिर क्लाइमेक्स का सीन, सभी एकदम रियल लगते हैं। Mother India के बाद Mehboob Khan की सन ऑफ इंडिया में भी Faredoon Irani की सिनेमेटोग्राफी थी, मगर ये फिल्म कोई ख़ास चली नहीं और फिर उन्नीस सौ चौंसठ में Mehboob Khan की मौत हो गई। Mehboob Khan की मौत का Faredoon Irani पर काफ़ी बुरा असर पड़ा। सालों का साथ था जो अचानक छूट गया। इसके बाद उन्होंने दूसरे filmmakers के साथ काम किया, मगर बहुत कम। अगर हम उन फिल्मों की बात करें तो इनमें Palki, आदमी, Duniya, गैम्बलर और दो फूल जैसी फिल्में शामिल हैं। Duniya के लिए उन्हें दूसरी दफ़ा फिल्म फेयर के बेस्ट Cinematographer के अवार्ड से नवाजा गया। Faredoon Irani की आखिरी फिल्म थी उन्नीस सौ उनासी में आई हम तेरे आशिक। इसके बाद उनके विषय में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती। विडंबना ये है कि हम filmmaker के बारे में जानते हैं, Mehboob Khan के जन्म, उनकी मृत्यु, उनकी फिल्मों के विषय में जानते हैं, लेकिन उस कैमरामैन के बारे में कुछ नहीं जानते जिसने उस filmmaker के विजन को साकार किया।